नमस्कार मैं हूँ विज्वा और आप देख रहे हैं बोल्ड स्काई बॉलिवुड में ऐसी कई आक्ट्रसेज हैं जो मिसाल हैं अपनी आक्टिंग के लिए तो वहीं जबरदस्ट एनरजी के लिए भी ये आक्ट्रस बने जबरदस्ट प्रेणना स्रोड आज हम आपको बताएंगे उन अक्ट्रसेज के बारे में जिन्होंने हर हालात में शूटिंग करना नहीं छोड़ा फिर चाहे वो प्रेगनेंट ही क्यों न रही हो शुरू करते हैं करीना कपूर खान से बेबो ने प्रेगनेंसी के दौराण अपने बेबी बंप को बिना छुपाए फैशन डिजाइनर सब इस साची के लिए रैंप वॉक किया था वीरे दिवेटिंग फिल्म की शूटिंग के दौराण ही उन्हें अपनी प्रेगनेंसी के बारे में पता चला था इसके बाद लोगों ने सोचा कि अब करीना फिल्मों में काम करना छोड़ देंगी लेकिन करीना ने कमिट किया कि वो डिलिवरी के बाद शूटिंग पूरी करेंगी और करीना ने वो किया भी आज वो एक बार फिर फिट एन ट्रिम हो चुकी है अब बात अक्ट्रस काजोल की काजोल का बॉलिवूड करियर शानदार रहा है और वो आज भी फिल्मों में अपनी आक्टिंग से पिर्चानी जाती है साल 1999 में आक्टर अजे देवगन से शादी करने के बाद भी काजोल ने अपने काम से किनारा नहीं किया इतना ही नहीं साल 2010 में वो फिल्म वी आर फामिली की शूटिंग के दौरान दूसरी बार प्रेगनन थी शूटिंग के दौरान करन और उनके हस्बिंड अजे ने उनका पूरा ध्यान रखा आपको विदादे फिल्म के बाद काजोल ने बेटे युग को जन्म दिया था बॉलिवोड की चान्दनी श्री देवी श्री देवी जो भले ही आज हमारे बीच नहीं है पर यकीनम उनके काम की जितनी भी तारीफ की जाय कम है वो वेहत महनती थी साल 1997 में आई फिल्म जुदाई की शूटिंग के दौरान श्री देवी प्रेगनिन थी उस वक्त उनके पेट में उनकी बड़ी बेटी जानवी कपूर थी इस फिल्म की विडूसर श्री देवी के पती बोनी कपूर थे दोनों की शादी साल 1996 में हुई थी और साल 1997 में जानवी का जन्म हुआ आक्ट्रस जुही चावला जुही चावला की दमदार आक्टिंग के हर कोई कायल है जुही ने एक से बढ़कर एक फिल्मे दी साल 1995 में जुही ने बिजनसमेन जय महता से शादी कर ली इसके बाद भी उन्होंने फिल्मे करना नहीं छोड़ा दरसल जुही आज दो बच्चों की मा हैं और उन्होंने अपनी दोनों प्रेगनेंसी के दोरान फिल्मों से किरार नहीं किया था जब जुही पहली बाद प्रेगनेंट थी तो उन्हें अमेरिका के स्टेज शो का ओफर आया था जिसे जुही ने मना नहीं किया और दूसरी बार जहनकार बीट्स के दौरान भी जू ही प्रेगनेंट थी बॉलिवुर्ड की धगधग गल माधुरी दिक्षित माधुरी दिक्षित के अदाओं के आज भी लोग दिवाने हैं माधुरी भी उन्हों अक्ट्रिस में से रही हैं जिन्होंने अपने काम के साथ किसी भी हाल में समझाता नहीं किया फिल्म देवदास के दौरान माधुरी प्रेगनेंट थी और उन्होंने फिल्म में सौंग मार डाला पर बेहतरीन डैंस किया था इस लिस्ट में पुरानी आक्ट्रस सदी के महानाय का मिताब बच्चन की पत्नी जया बच्चन का भी नाम शामिल है आपको वतादे कि फिल्म शोले से पहले ही जया और अमिताब शादी कर चुके थे और फिल्म की शूटिंग के दोरान जया प्रेगनेंसी और फिल्म के बाद उन्होंने बेटी शुटिंग को जन्म दिया था नंदिता दास अपनी जबरदर स्टैक्टिंग के लिए जानी और पहचानी जाती है नंदिता दास को प्रेगनेंसी के दौरान फिल्म आयम की शूटिंग करनी थी लेकिन उन्होंने घर पर आराम करने के बज़ाए शूटिंग पर जाना सही समझा तो ये हैं वो अक्ट्रसेस जो लोगों के लिए एक मिसाल बन करो भी इस वीडियो में फिल हाल इतना ही